आजी सुनिबा सुप्रसिद्ध कथाकार रामचंद्र बहेरान कर एक गड़प बाप्पा गोटी घटना रू आउगोटी घटना गोटी अभिक्यांता रू आउगोटी अभिक्यांता ए दुईती मध्याने थाय अनेक संजोजनकारी तनतु समय बोली जिनिसाटेता थाय गोटे सेत्तु भले एहाकु संपर्कित करिबापाई ता सहिता मध्यान थाय मनिसर क्रिया शुलता परिस्तित्र गती शुलता एबं आहुरी केते कन गोटी ए दुष्टी भंगेरू अन्ययक संपर्न प्रुथक एपरिकी बिपरित दुष्टी भंगे बदलु थाय परिप्रेख्षी आउरी मध्या परिपक कता अति तरे एक वाजाई तीवा कथा कराजाई तीवा कामो इत्या देकू परवर्ती समयरे नाकच करिवा पाइं संग्सोधन करिवा पाइं आग्रह एबं ब्याकुलता एमती घटु था है सबुबले समस्तनक परिवर्तीता जिवनर प्रेख्या पटरे समय ओ परिष्थेती क्योंठी पहंचाय दिये मन शेकू बिश्वास करी परिणाहिसे केवे केवे दिने से इमती कही थिला इमती करी थिला निजकू ओ पुरुथिविगू से एबे चिन्ही थिवा मापदन नरे अतीतर कथा ओ कामोपाई से अप्रतिभ ओ अनुतप्त हेबा साधारन ब्यापार हाईकोटर एकदा आपात अथा सफ़ल ओकिलाथिबा सर्बेस्परंक साननातनी चंदा एकथा भाबुतिला रविबार सकाले खबर कागोज धर्थिबा बिले एटा भडा घर अजांक विशाण कोठा घर एठारू हेबब आखापकी 200 किलोमेटर दुर मात्र पंदर दिन तले एई सहर रे छंदार पोस्टिंग आडिशनाल तहसिल्दार भाबरे एकप्रकार संतोष चनक चाकिरी चन्दा जाने जे शे अपा भड़ी मेधावी थिला तेवे तार किंचित भय थिला गणित प्रती अपा भिज्यान पढ़िला कोठे प्रसिद्ध कमपानीरे सब्टोयार इंजिनियर भाबे अबस्तापित हेबार मास केईटा मध्यारे एवेसे बिदेश रे ता सहित चन्दार संपर्क चिकबल टेलीफन जरियारे मात्रोयवे चन्दार धारना दुरुढ हे उची जे अपार कथा भर्तारे रूटिन बंधा जानत्रीकता स्पष्ट होई पड़ुची उसमता हजी जाउची आस्ते आस्ते चन्दा बली कहको छातीरे जाकी पकाउथिवाब मनिसतला अपा घड़ घड़ी सुनी बाबले क्यों ठी जुन्ती होई कहुनी रे चोट्र लागिले कानो फोरी बाबले आतंकित हले सिलनी रे तुरुतियस्तान कुखसी आसले एभडी बाल्योकाडार विपद विपर्जय मोर्तर थाए अपा एवे के जानी साता समुद्र आरपाररे थिबा अपा रही जाउची एक रहस्य मत्यारे ठीक भाबे जानी होई नहीं कौन से करीबाक जाउची निजा जीबन कु नहीं तुकन बिदेशरे रही जीब अपा अउँ एणे फेरीबु नाहुए लिए ठीक करचु एभडी प्रश्नर उत्तर मत्यों खेडे का मय जाना पड़े किये सब कहिला सेम्तिकेचे ठीक कर नहीं कौन सी गुरुत्त पुर्ण निस्पतिनले तो परामर्शरे ही निया जीब तोर एई भरसार हईवा कथा मोव परे एणे अपा प्रचार होई जाईची जेतु करे इस्राइलले जने सहकर्मिंकु लव करुचु गोपनरे बाहा होई शाल्लूनु एक दाकन सत्ता स्टुपिड आर अपा खरु अपार बिरक्ति मिश्या स्वर जने जुपक सहेता कथा वर्ता करुकरु लव ही जिवा बाहाग प्रचार होई जाकिरी आरंब करतिवा छंदा एई सान भडा घरे अजा उकिलाती करीपरुन हांती धेर बर्चाहला चला बुला करीपरुन हांती भलवाबे या सत्तु एत अंकर स्मरन सकती उहले पड़ी नाई मांग सपे शिवरी किम्बा उपुरी जाये नहीं केसा यवं दान्त भले ये सहर अरे थिले तांकर पुरुना क्लाइन्ट हाइकोट्रे मामला थिला वुले सेमानक मध्यनु जने देव जन उनक पाखकु अजांकर टेलिफोन सद्य त्यारी होई थिवा ए भडा घर अपेख्या करी रहितिला छंदा पाई ख्यमता संपन्न अफिसर कु घर जोगेदे बार क्रुचित्व काहरवादर कार नहीं। चंदा पुनी खबर कागजर सान संबाध परे दृष्टी बुलायानला। तहा फ्रकास्त हुई थिला एक अबहरेत स्तानरे सतर कहिन पाठक एही संबाध संपर करे आद्धो सचेतन नहेबा स्वाभाविक गुरुतर असुस्त थिवा स्तानियो कलेजर अध्यक्ष हमन्त कुमारंकु अबसर कालिन संबर्धना दियाएची कलेज तरफुरू। हमन्त कुमार? सेकन थिले एई कलेजरे प्रिंसपाल? रिटार कला बढ़े? संकुचित हुई परे ला चंदार देह। ए संबाध पढ़ चंदा नथिला जने अफिसर होई। पांचा छव बर्षर सानपिला अबस्ताकु से फेरी जा उथिला। ओजा सर्वेस्वर तालिम दे उथिले चंदा एबं ताठारु दुई बर्षर बढ़ अपकु। ए पिला दुई जन कोट्रे हाजर होई बयान देवे। शेमान का ब एबं अपा निर्बोधंक भड़ी चाही रहीले सर्वेस्वरंक आडे। शेमाने एजावत एक बापा भीहिन प्रुथिविरे ही रहियासी थिले। हेत्तु हे बादेनू शेमाने रहियास्चंती अजांकर एकोठा घरे। शेठर थांती आडबकेट मामू माई एबं डाक् दो मुहला घरर उपर मुहलारे गोटिये पाखको दूइटी रूम भितरू गोटिकरे रहंती एदु हे अन्यटिरे रहे मा। से जने डाक्तर मध्यां सकाल बाहर जाए 25 किलमुटर दुर डाक्तर खानाको आउ फेरु-फेरु संजा होई जाए। एई घर एहार एई सहीतन ही परिचित एई पिलादुई जन एठार बापा का आंती। से थिले कीपरी होई थानता स्यमानुका जिबन चर्च्या। अनुमान करीबा संभव हुए नहीं स्यमानुका पक्खे। स्यमानुको हेत्तु हेवाद दिनू के बला गोटिये कथा कुहा जाई ची। तुम कहीं की ना केवेगिपरी स्यमान प्रश्ण पचार उथुले दिर्गो कहानी बापा एठको आसीबे नहीं कहीं की। स्यमाने कहीं की जाई परिवी नहीं तांक पक्खकु। बापांक संपर करे ए तत्या अंतरलारे रहिजाउधिला। एको कहानी रहिजाउधिला अप्रका गर कहिले अजांकर ए घर बापा विबर जित पृथिवी सेमानंक पाईं बापा अच्छन्ती किन्तु नाहंती बास्तविक सेमानंक पाईं तम्हे कण उत्तर दबय प्रश्णर तम्हें चीन्ही पारिवतुम बापांकु छंदा किची कही बागरु अप्पा कहितला ना शिकिन्तु निश्चित न थिला ए उत्तर ती उपजुक्त किन्हे अजा एमती उत्तर ती दरकार करुछन्ती ना अन्यकोणसी उत्तर गोड अजा आस्वस्त हैले संतोस ब्यापेगला तांक मोहरे तांकर परवर्ती प्रश्ण थिला तुम्हा बापा तुमकु आसंती? पूर्व प्रश्णर उत्तर ठीक थिला वोली अजा गुड कही प्रश्ण सा करतिले ताहा ढेर उस्चाहित करतिला पिला दुई जन्कु एतर अनायासरे अत्मभिश्वाप सरहिता उत्तर आसला ना सर्वेश्वर संतुष्ट देख्या किले अधिक किन्तु गुड गुड बोली साटिफिकर दवा अनावस्च्यक मने कले तांकर अन्य प्रश्णर दिथिला अने कर तुम्ह बापा तुम्ह मनकु निज्य पाखरे रखिवापे इच्छा कले करिवा तुम्हे बापांको पाखरे रहिवा ना मांको पाखरे पिला दुई जन बुजी पारले नाई हर तत्पर्ज पूनी निर्भोध देखा देले अनेले परस्परकु अपा कहिला सम्भवत गुड बोली सुनिवाकु संतुष्ट अजांका पाखरु आमे समस्ते एकाठी रहिवु बापा मा आउँ आमे नोयराश्य भ्यापी गला सर्भेश्वरंको मुहरे शे कहिले तुमको पचराजीब कहा पाखरे रहिवाकु पसंद करीवा तुमे मा पाखरे ना बापांक पाखरे मने करजे मा आउँ बापा एकाठी रहिवे नहीं केब्बेहले उपा किछी बुझी परला कि मुह तळकु कला चंदा देखिला एई अबस्ता उपार सेमध्यों कि जानीन परले बी पसंद ना पसंद रर परिसर संकुचित सेमाने रहिवे मा पखरे किमबा बापांक पखरे कहिंकिना अजांक को था आनुसरे बापा मा के बहले एककाठी रहिवे नहीं एबं सेथिपाई समस्ते गोटिये एकक होई परिवे नहीं बापा अपा एबं छं अथर्च ये माने सम्बोधन करी नहांती संप्रक्त ब्यक्तिंगु। अथर्च ये माने सम्बोधन करी नहांती संप्रक्तिंग। अथर्च ये माने सम्बोधन करी नहांती संप्रक्तिंग। बापा रास्ताकडर गुटे मायल खुन्ट जे माने सम्बोधन करी नहांती संप्रक्तिंग। उत्तर मलेला आमे मापाखर ही रोहिव। गुड पूनी संतोस प्रकास थला एथरक वहागला। तमे कही बजे आमर संपर्पक नाही बापा बोली एलोक सहिता। जे उलोक आमको देखिवापाई मध्यां आग्रह प्रकास करनती नहीं। तांक पकरे आमे रोहिवुकी परी माँको छाडी आमे सेहिती पैं बापांको घुरुणा करू। सार्बेस्पर सिखे इती बा एई संग्राप सोनी बाको चाहिले एमानंक पाखरू। सेमाने आपाता था निर्भूल भापरे पुनराप ब्रुति कले। एई कथा कहीले थरे दी थर। किन्तुक अटकी गले गुटे बिन्दु पाखरे। सहजरे कही पारले नाइजे शेपने बापांको गुरुणा करूंती। एमतिकन कुह जाई फारिपव। सेमानंक पाई बापा एको अनुपस्थेती। हुएतो एको हेमालिया अबहला। एहाकन कठोरा नुरुशन सता। अप्पा एबंग छन्दा टिके बिकला दखा गले। वेशी बिब्रत वो अक्षम होई पड़ेला छन्दा। विस्त्रुशना आशी गला। ओ जांक प्रती। से एमतिकर्था कही बाशकासे काहींकी बाद्ध्यकरुचुनती सेमानंको। मात्र सेमाने कचेरी रे एमति कहेले। कही बापाई जथेश्ट प्रबर्तना वो चाप प्रयोग करीवाकु पडिथिला। से एबसर रे सेमाने देखिवाकु पाई थिले बापांकु। कलेजरे अध्यापना करुथिवा हेमन तकमारंकु। दिसुथिले चिन्तित विब्रत पांचा फूट आठ इंचर इसत स्यामळ बर्नर चसमा पिंधा लोका जने। पापा। पापा एबंग छंदा देखिवतिले तंकु कवत्वलर सहित। मिसुथिला ता सहित आबेगटि की। सिहरन मत्याँ पचरिवी की केमती अचरे मोँ पिला माने। केते जुगरु तमकु देखिवी बली मना हाईपाई होतेला। ए आखिरे छातीरे सोसाचे काही कौन। मोँ भीतरे लंबा मरुभुमी र धू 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 बाली जड़। तमकु देखिली सोसा मेंटी गला। मरुभुमी उपेर देखा अलोवकी का सबुजिमा। फुला फड़ ओ महुमाची। सिमती कीछी भी घटिला नाही। से बरंग पिला दुजण कु देखिले थांडा उदासिनात भावरे। साते जेपुरी एक बिरक्तिकर बोजह एमाने। फोपारिजवा संभाव नुहे। एमानुक भारा संभारिवावी नुहे। एक प्रितिकर एबंग प्रसंसन्य अभ्याबार। एमानुकर जानमा एक परिनती। जाहको शिवकार करिवापैं छे प्रस्तुत नथिले। दहीक कामनाको संतुष्ट करुकरू अनावस्यक भावे भूमिष्ट होई थिले। एमाने। एमानुकु पाइवा आद्दू प्राथमिकता नथिला तंकर। एमाने के वहले अभिप्राय नथिले तंक सुरूंगार अर एमती जणापडितला हेमंतंक आचरणरू सेदिन। सुरताबंधु एटि रखुचु प्रसिद्ध कथाकार रामचंद्र बहरांकर गडप बापार प्रथम भाग। एहर दूत्य भाग परवर्ति भीडियो रे आपनमाने सुनी परिवे। आमर सुरूती साहित्य को आपनमाने सब्सक्राइब करन्तू लाइक करन्तू एवं पंदुमान कवित्यरे स्यार करिवा को भुलिवे नहीं। नमस्कार।